मैं आपको बता रहा था कि जो इन्वर्जन है, इन्वर्जन एक प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस में जो कॉन्फ़िगरेशन है मॉलिक्यूल का बिल्कुल ऑपोजिट हो जाता है। और एक होता है रिटेंशन, रिटेंशन में सेम कॉन्फ़िगरेशन रहता है। देखो, resimisation, inversion and retention को मैं मॉलिक्यूल बना करके दिखा रहा हूं, मैं इस तरह से नहीं बता रहा हूं आपको कि डेफिनेशन तो ये बताई दी, आप इसे कर ही लोगे डेफिनेशन को, तो ये तो हो ही जाएगी। लेकिन अगर मैं इसको थोड़ा सा डिफरेंट वे से आपको बताता हूं, resimisation आप ऐसे ही याद रखो, कोई केमिकल रिएक्शन किया, ये मेरे पास मॉलिक्यूल था, हमने कोई रिएजेंट ऐड किया, आधे मॉलिक्यूल डेक्स्ट्रो रोटेटरी बन गए, A B C and D, आधे मॉलिक्यूल बन गए लेवोरोटेटरी। ए, ये डी को डी के सामने लिख रहा हूं मैं, इधर बी लिख रहा हूं, इधर सी लिख रहा हूं। अगर ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी है तो ये लेवोरोटेटरी है। ये इक्विमोलर बन गए दोनों। अगर ये दोनों इक्विमोलर बन गए तब ये प्रोसेस resimisation मैंने बोल दिया। ऐसा कोई केमिकल रिएक्शन देखने को मिले तो बड़ा आसान है चेक करना, कुछ ना देखो, अगर सिंगल कायरल कार्बन बना है और गिने चुनी कंडीशंस हैं, वो कार्बोकैटायन के जरिए बना है, अगर, अगर कार्बोकैटायन के थ्रू बना है, वो कब बनेगा कार्बोकैटायन के थ्रू? जब SN1 reaction होगा तब हमें resimisation करना होगा। और जो एल्डिहाइड एंड कीटोन के सब न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन है, बस ये दो भी याद रख लोगे तो काम चल जाएगा। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन जो कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन पर हम HCN का एडिशन करते थे, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन पर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का एडिशन करते थे, वो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन होते थे। तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में SN1 में resimisation करना है हमेशा, एंड न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन में हमेशा आपको resimisation करना है, सिंगल कायरल कार्बन अगर बनता है तो। दूसरा एक मेरे पास प्रोसेस होता है जिसे मैं बोलता हूं इन्वर्जन।
Inversion of configuration, ये हमने प्लस टू में अल्काइल हैलाइड में डिटेल से पढ़ रखा है, लेकिन मैं बिल थोड़ा शॉर्ट में आपको इसको बता रहा हूं। जब मुझे कोई एक कायरल मॉलिक्यूल गिवन है पहले से, यहां पर क्लोरीन लगा हुआ है और तीन ग्रुप्स यहां पर ए बी सी लगे हुए हैं, एक ए ग्रुप हो गया, एक बी ग्रुप हो गया, एक सी ग्रुप हो गया। अब मैंने जो रिएक्शन किया वो S N two type reaction किया, ट्रांजिशन स्टेट बनाते हुए। Nucleophile that means opposite position से आया, यहां से आया, वो उसका पूरा प्रोसेस है, मैं मैकेनिज्म पर नहीं जा रहा हूं, लेकिन अपोजिट से आया ये न्यूक्लियोफाइल जो भी OH नेगेटिव, कोई केमिकल रिएक्शन ऐसा किया कि लीविंग ग्रुप से अपोजिट पोजीशन से न्यूक्लियोफाइल आया, तो ये ए बी सी, ये तीन इस पोजीशन पर थे, ये इन्वर्ट होके ऐसे हो जाएंगे। अब आपको बताया था अम्ब्रेला जैसे बिल्कुल फ्लिप कर जाती है, अम्ब्रेला इन्वर्जन नाम इसको अम्ब्रेला इन्वर्जन ही दिया जाता है। तो फाइनली क्या बन जाएगा, Cl नेगेटिव तो अलग हो जाएगा। ये कार्बन पर ए ग्रुप है, ये बी ग्रुप है, ये सी ग्रुप है और ये न्यूक्लियोफाइल है। तो जब ऐसा कुछ हो जाए कि ये अपोजिट साइड आ जाएं तीनों ग्रुप, तीन ग्रुप, तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ये इन्वर्जन। बस एक चीज याद रखो, ज्यादा जरूरत नहीं है याद रखने की, कि जब भी SN2 होगा तो इन्वर्जन होगा। SN2 reaction is followed by inversion, SN1 reaction is followed by resimisation. ये बहुत ज्यादा चांस हैं आने के, क्योंकि सिलेबस में एनसीईआरटी में बड़ा डिटेल से ये दिया हुआ है। अब वो एक अलग बात है कि हमें कैसे पता चलेगा कि SN2 reaction हो रहा है। आप देखो प्राइमरी हैलाइड है तो SN2 देते हैं, टर्शियरी हैलाइड है जहां कार्बोकैटायन फ्री बनते हैं वहां SN1 reaction होने चाहिए। एक और होता है जिसे बोलते हैं हम रिटेंशन। कुछ रिएक्शन ऐसे होते हैं जिनको हम रिटेंशन रिएक्शन बोल रहे होते हैं। रिटेंशन का क्या मतलब है? रिटेंशन का मतलब है जो कॉन्फ़िगरेशन, जो इन तीन ग्रुप का ओरिएंटेशन सबस्ट्रेट में है वही प्रोडक्ट में रहे। नाम से पता चल रहा है कि हमने रिटेंशन कर लिया, वही चीज जो कि तू रही। अगर एक ये मैं मॉलिक्यूल लेता हूं कार्बन और यहां पर कोई ग्रुप लगा हुआ है, इसके साथ ये तीन ग्रुप लगे हुए हैं ए बी एंड सी। मैंने कोई केमिकल रिएक्शन किया एक्स वाई जेड कोई भी, जिस साइड से ये हटा उसी साइड से कोई ग्रुप दूसरा आकर के एक्स वाई जेड आकर के सब्स्टिट्यूट कर गया ये।
यहां पर ऐसा नहीं हुआ, जिस साइड से हटा उसके अपोजिट साइड से आया ये, और यहां पर तो बने ही दो हैं, तो तीनों बिल्कुल अलग अलग हैं। एक्स अगर इसी साइड से आ गया तो मैं इसको बोलूंगा कार्बन, ए अपनी जगह पर रहा, बी अपनी जगह पर रहा, सी अपनी जगह पर रहा, तीन ग्रुप का ओरिएंटेशन सेम रहा, ये चेंज हो गया, एक्स आ गया। ऐसे सब रिएक्शंस को हम बोलते हैं कि रिटेंशन के साथ हुए हैं। ये तीन टर्म और बड़े इंपॉर्टेंट हैं, आपको याद रखने। resimisation, आधे डी आधे एल बन जाएं। इन्वर्जन, जो कॉन्फ़िगरेशन था, कॉन्फ़िगरेशन ऑप्टिकल रोटेशन नहीं, जो कॉन्फ़िगरेशन ए बी सी का ओरिएंटेशन था उसका अपोजिट हो गया, दूसरी तरफ आ गया, जैसे अम्ब्रेला इन्वर्ट कर जाती है। रिटेंशन, जो ओरिएंटेशन ए बी सी का था वही ओरिएंटेशन रहा। इन्वर्जन कब होगा? एस एन टू में, resimisation एस एन वन में। रिटेंशन कब होगा? इसका बड़ा एक स्पेसिफिक सा रिएक्शन है। एक अल्कोहल अगर मैं कायरल लेता हूं और उस अल्कोहल को S O C L two से रिएक्शन करता हूं, ये रिएक्शन आपने पढ़ा हुआ है अल्काइल हैलाइड बनाने के लिए। जब अल्कोहल आर ओ एच लेते हैं, ये कार्बन है, इस कार्बन पर ए ग्रुप लगा हुआ है, बी ग्रुप लगा हुआ है, सी ग्रुप लगा हुआ है, यहाँ पर ओ एच ग्रुप लगा हुआ है, ये कायरल है। तो जो हैलाइड बनता है, जिस साइड से ओ एच लगा हुआ है उसी साइड पर क्लोरीन आता है, ये ए बी सी अपनी जगह लगे रहते हैं, ए अपनी जगह होगा, बी अपनी जगह होगा, सी अपनी जगह रहे, यानी रिटेंशन होगा। ये क्यों होगा अभी फिलहाल उससे मतलब नहीं है, वो मैकेनिज्म होता है, इसमें जो मैकेनिज्म है वो इंटरनल मैकेनिज्म होते हैं, एस एन आई टाइप के मैकेनिज्म होते हैं, ना तो एस एन वन होता ना एस एन टू होता है। बस ये तीन पोजीशंस, इन तीनों के ओरिएंटेशन सेम रहते हैं रिएक्टेंट में भी एंड प्रोडक्ट में भी। ये तीन टर्म और याद रखो optical isomerism में एडिशनल, इनके आने के काफी स्ट्रॉन्ग चांसेस क्यों हैं, optical isomerism से क्यों रिलेट कर सकते हैं इसको, क्योंकि बड़ा डिटेल एनसीईआरटी में ये दिया हुआ है। optical isomerism और सारी चीजें इतनी डिटेल से नहीं दी हैं, लेकिन ये बहुत डिटेल से दिया हुआ है। और ये जितना चार्ट मैंने बताया आपको, अगर ये पक्का कर लोगे तो क्वेश्चन मिलेगा इसमें से ही। कैसे समअप कर रहे हैं हम? Racemisation S N one D plus L, inversion कब होगा? एस एन टू में। एस एन टू कब होगा? जब प्राइमरी हैलाइड होगा। कायरल कार्बन पर प्राइमरी हैलाइड लेते हुए हम अगर कोई एस एन टू कर देते हैं तो इन्वर्जन होगा। Inversion of configuration, inversion of rotation नहीं। डी से एल नहीं हो रहा है कन्वर्ट, डी से एल नहीं बोलना है, गलत है डी से एल होना। ये ये तो मॉलिक्यूल ही अलग है, आइसोमर ही नहीं है। ये वाला मॉलिक्यूल और ये वाला मॉलिक्यूल तो है ही अलग। These are not isomer at all. ये दो तो आइसोमर हैं, रेसमिक मिक्सचर हैं ये, ये दो तो आइसोमर ही नहीं है।
तो हम ऑप्टिकल रोटेशन का रिलेशन नहीं बता रहे हैं, कॉन्फ़िगरेशन का रिलेशन बता रहे हैं, एबीसी का जो स्पेस में ओरिएंटेशन है उसका रिलेशन बता रहे हैं। और अगर ये रिटेंशन है तो मतलब सेम पोजीशन पर। मैंने बताया कब होगा SOCl2 वाला एक एग्जांपल, ये इसके चांस कम है आने के, ये इन्वर्जन एंड resimisation के चांस आने के लिए ज्यादा है। तो अब मैं आपको फर्दर कुछ और प्रॉब्लम्स करने के लिए दे रहा हूं ताकि हम जितने भी टाइप के क्वेश्चंस हैं वो कर पाएं। जैसे एक ये बड़ा कॉमन क्वेश्चन है जो आना पॉसिबल है, ये एल्डिहाइड कीटोन में आपने पढ़ा है, जब हम इसको HCN से रिएक्शन करते हैं या हाइड्रोजन साइनाइड का रिएक्शन करते हैं तो एक कंपाउंड मिलता है आर सी ऑक्सीजन एच, यहां पर आ जाएगा CN और यहां पर आ जाएगा एच। इस रिएक्शन का नाम है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। इस प्रोसेस में लेफ्ट हैंड पर देखो कोई कायरल कार्बन नहीं है, डबल बॉन्डेड तो हो ही नहीं सकता कायरल, ये लेकिन कार्बन कायरल है, ये कार्बन sp3 कार्बन है एंड कायरल भी है, चारों डिफरेंट ग्रुप लगे हुए हैं। कितने कायरल कार्बन बने इस प्रोसेस में? नया कायरल कार्बन एक जनरेट हुआ है। जब कोई केमिकल रिएक्शन होता है तो हमें इस बात का ध्यान रखना होता है कि कायरल कार्बन बन रहा है या नहीं। तो लेफ्ट हैंड पर क्या है? No chiral carbon. Right hand पर क्या है? One chiral carbon. Chirality appear हुई है, अपीयरेंस ऑफ कायरलिटी का एग्जाम्पल है। एक कायरल बना तो एक कायरल में तो दो बनते हैं बस हमेशा। और वैसे भी अभी आपको बताया था जब भी कभी न्यूक्लियोफिलिक एडिशन करना है तो इस न्यूक्लियोफिलिक एडिशन में क्योंकि ये sp2 प्लेनर होता है, sp2 प्लेनर को मैं ऐसे लिख देता हूं, देखो ध्यान से, C double bond oxygen R and H, तो इस कार्बन पॉजिटिव पर CN न्यूक्लियोफाइल का रिएक्शन करना है आपको। CN नेगेटिव जब यहां आएगा तो एक चांस तो ये है CN नेगेटिव दूसरी तरफ भी आ सकता था, दूसरा चांस ये है दो तरफ आ सकता था, यानी दोनों मिलेंगे, D भी मिलेगा, अगर ये इधर आया, मान लो मैंने D लिखा तो दूसरी तरफ आया तो L मिल गया। तो ये एक कायरल की वजह से अगर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन कहीं आप देख पा रहे हो तो D प्लस L आपको आंसर लिखना होगा। That means this process is followed by racemization.
इस क्वेश्चन को बहुत तरह से पूछ सकते हैं। आपसे पूछ लें कितने कायरल कार्बन बने, आप कहोगे वन। आपसे पूछा जाए कितने ऑप्टिकल आइसोमर बने, आप कहोगे टू, क्योंकि एक कायरल कार्बन के बिहाफ पर दो ऑप्टिकल आइसोमर बनते हैं। आपसे ये कहा जाए कि इस प्रोसेस में क्या होगा, इन्वर्जन होगा, resimisation होगा, रिटेंशन होगा या कुछ और होगा, तो आप कहोगे इसमें तो resimisation होगा। ये घटना क्योंकि एक प्लेनर मॉलिक्यूल पर हो रही है, प्लेनर मॉलिक्यूल पर जब भी कोई न्यूक्लियोफाइल दो तरफ से रिएक्शन करता है तब resimisation होता है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है आप लोगों के लिए। कीटोन या एल्डिहाइड। अब कीटोन में जरूरी नहीं कि कायरल कार्बन बने। देखो यहां मैं इसी में एग्जाम्पल को इसको कर लिया आपने, मैं इसमें चेंज कर रहा हूं। इसमें मैंने एल्डिहाइड की जगह कीटोन ले लिया, ये मैंने चेंज करके यहां लिख दिया एक आर, तो ये आर एंड आर सेम है, तो यहां भी इस एच की जगह आर आएगा। अब अगर आर आएगा तो अब थोड़ी कायरल है ये, तो अब तो कायरल नहीं बना, resimisation नहीं हुआ। एल्डिहाइड के केस में resimisation होगा, कीटोन के केस में अगर ये दोनों आर हैं सेम तो resimisation नहीं होगा। लेकिन कीटोन तो ऐसा भी हो सकता है कि दोनों ये अलग अलग हो। भाई ऐसा जरूरी थोड़ी है कि कीटोन ऐसा ही होता है कि जिसमें दोनों आर सेम हो। आप एक बार सी एच थ्री लिख लो, एक बार C double bond oxygen C two H five लिख लो, दो कीटोन दोनों दोबारा से लिख करके मैं एग्जांपल बता रहा हूं। चलो एक बार सी ओ है, C H three and C H three, दोनों का रिएक्शन एच सी एन से करा दो आप। जब ये एच सी एन के साथ रिएक्शन कर दोगे तो प्रोडक्ट लिख लोगे, राइट हैंड पर प्रोडक्ट मिलेगा हमें। राइट हैंड पर जो प्रोडक्ट मिलेगा वो मैं लिख रहा हूं कि क्या मिलेगा, C oxygen C H three C two H five, यहाँ C oxygen C H three C H three, जो एच सी एन ऐड हुआ था यहाँ पर एच ऐड हुआ, यहाँ पर सी एन ऐड हुआ, एच ऐड हुआ, यहाँ सी एन ऐड हुआ। अब इसमें तो कोई कायरल नहीं बना ना, नो कायरल कार्बन, तो नो resimisation. कीटोन कैसे? सिमेट्रिकल कीटोन। ये कीटोन कैसा है? सिमेट्रिकल कीटोन है। ऐसा कीटोन जिसमें दोनों अल्काइल ग्रुप सेम होते हैं वो resimisation नहीं देते हैं। लेकिन अगर कीटोन ऐसा ले लें हम, C double bond oxygen C H three C two H five, ये अल्काइल ग्रुप अलग, ये वाला अल्काइल ग्रुप अलग, ये मिथाइल, ये प्रोपाइल, ये मिथाइल, ये ब्यूटाइल, ये पेंटाइल, ये हेक्साइल, Unsymmetrical ketones, mixed ketone भी बोलते हैं हम इनको। तो अगर मिक्स कीटोन दिए तो जरूर कायरल बनेगा। फिर कायरल अगर बन गया तो फिर दो आइसोमर आप लिखोगे, फिर आप resimisation लिखोगे। इस केस में resimisation हो गया। तो केयरफुली करनी होती है प्रॉब्लम को, देख करके करना होता है। तो मैंने आपको क्या बताया, एल्डिहाइड एंड कीटोन का जब HCN के साथ रिएक्शन करते हैं तो बड़े इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल निकलते हैं जहां पर resimisation हो सकता है। SN1 में तो होता ही होता है, SN1 तो मैंने क्लास में ही आपको डिटेल कराई है, दोबारा से और भी बता दूंगा। जब भी कभी किसी रिएक्शन इंटरमीडिएट में कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट बना तब आपको, और कायरल कार्बन अपीयर हुआ, तब आपको SN1 अगर होगा तो resimisation करना होगा। भाई SN1 कब होता है? जब कार्बोकैटायन बनता है। कार्बोकैटायन बनेगा तो कार्बोकैटायन क्योंकि प्लेनर होता है, तो प्लेनर होने की वजह से हम इसे बोलेंगे कि यहां आधे डी आधे एल बन पाएंगे। अब मैं आपको फर्दर क्वेश्चन दे रहा हूं करने के लिए। एक एक क्वेश्चन जो मैं दूंगा इसको जल्दी से सॉल्व करके बताओ। इसमें आपको सबसे पहले प्रोडक्ट लिखने हैं, फिर बताना है कि resimisation किन किन केसेस में होगा, किन में नहीं होगा। एक और लिख लो, तीन हो गए, ये चौथा और लिख लो आप, fourth, C H three C H two C H O plus H C N, ये फोर्थ है। ये चार प्रॉब्लम जल्दी से सॉल्व करके बताओ। फर्स्ट में जब हम इसका एच बी आर से रिएक्शन करते हैं तो एक तरफ तो एच ऐड हो जाएगा, एक तरफ बी आर ऐड हो जाएगा। ये कायरल कार्बन बना, एक ही तो कायरल कार्बन बना। कौन सा रिएक्शन हो रहा है, इंटरमीडिएट क्या बनता है? मैंने अभी आपको एक पॉइंट लिखाया है कि जिन रिएक्शन में भी इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन है और एक सिंगल कार्बोकैटायन बन रहा है, SN1 में क्यों resimisation होता है? क्योंकि SN1 में कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट बनता है। यहां भी जब आप इसका मैकेनिज्म सोचते हो, पहले H पॉजिटिव आता है, कार्बोकैटायन बनता है, उस कार्बोकैटायन पर Br नेगेटिव का रिएक्शन होता है। तो यहां resimisation होना चाहिए, आधे D बनेंगे आधे L बनेंगे। तो ये हमारा आंसर करेक्ट है, ये resimisation देगा। सेकंड में आ जाते हैं, HCN मॉलिक्यूल ऐड करो कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन पर, ये हो गया C two H five, C के साथ ऑक्सीजन लगा है, यहां पर सी टू एच फाइव, और जब मैंने एच सी एन इस पर ऐड कर दिया तो यहां पर आ गया एच, यहां पर आ गया सी एन।
तो भाई resimisation तो होना ना होना बाद की बात है, ये तो कायरल ही नहीं है, पहली बात तो ये है। तो जब कायरल नहीं होगा तो कोई resimisation नहीं होगा, नो resimisation. तीसरी बात पर आते हैं, हमें दे दिया कि एसएन करना है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, मतलब बीआर हटा के उसकी जगह न्यूक्लियोफाइल लिखना है। अब हमें ये खुद जज करना है कि ये एस एन वन है या एस एन टू है। ये रिएक्शन एस एन वन या एस एन टू से कैसे डिसाइड होता है? अगर ये हैलाइड टर्शियरी होते हैं तो कार्बोकैटायन के थ्रू होता है रिएक्शन और एस एन वन होता है, तो एस एन टू तो ये नहीं है। एस एन टू में क्या होता है? इन्वर्जन। एस एन वन में क्या होता है? resimisation. बात वही आ गई कि जिन रिएक्शन में भी इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन बनते हैं और कार्बोकैटायन वाला कार्बन कायरल बन रहा होता है तो हम एस एन वन करते हुए resimisation करेंगे। तो यहां क्योंकि इस कार्बन पर कायरलिटी आ रही है, ये कायरल है, फिर दोबारा से जब मैं इसको करूंगा रिएक्शन करने पर यहां आ जाएगा nucleophile R one, R two, R three, क्योंकि कार्बोकैटायन के जरिए ये बना है तो resimisation इसमें होगा, resimisation इज पॉसिबल। इस पर आते हैं C H three, C H two, C H O, लिख लें इसे C H three, C H two, C double bond oxygen H. ये डबल बॉन्ड था, टूट गया, ऑक्सीजन नेगेटिव कार्बन पॉजिटिव हो गया। कार्बन पॉजिटिव पर क्या जोड़ दिया आपने? सी एन, और ऑक्सीजन पर क्या जोड़ दिया आपने? एच। अब देखो इस कार्बन को जो कायरल नहीं था पहले, अब कायरल बन गया ये कार्बन। कौन सा रिएक्शन है? न्यूक्लियोफिलिक एडिशन है। जब न्यूक्लियोफिलिक एडिशन होकर कायरल कार्बन बनता है तो resimisation होता है, क्योंकि प्लेनर पर रिएक्शन, रीजन भी दे रहे हैं हम, प्लेनर कार्बोकैटायन पर या planar carbon double bond oxygen पर न्यूक्लियोफाइल ने रिएक्शन किया है, इसलिए हम बोलेंगे कि यस यहां resimisation होगा। तो आपको हर तरह की प्रॉब्लम करा दी मैंने पिछले इन तीन चार पांच क्लास में, टाइम जरूर लगा है लेकिन हर तरह की, यानी मॉलिक्यूल से आप मॉलिक्यूलर फार्मूला से आइसोमर लिख रहे हो या कायरल कार्बन की संख्या बता रहे हो, total number of optical isomer बता रहे हो, ज्योमेट्रिकल बता रहे हो, स्ट्रक्चरल बता रहे हो, आप आइसोमर बता रहे हो, इसमें टॉटोमर्स एंड केमिकल रिएक्शन से भी जितना कितना टाइम था हमारे पास उसमें हमने बेसिक कर ही लिया। ये अप्रोच तो कम से कम पता चल गई आपको। और ये जो मैंने तीन या चार रिएक्शन लिखा है ये प्रायोरिटी पर रहते हैं optical isomer, S N one, S N two, nucleophilic addition, ये तीन लिख लेना मेरी बात कहीं पहली प्रायोरिटी होगी। अगर रिएक्शन से क्वेश्चन दिया तो बस ये तीन, S N one resimisation, nucleophilic addition resimisation, S N two inversion, बस ये तीन भी करके चले जाओगे तो बड़ा फायदा मिलेगा। अगर कहीं रिएक्शन से कोई क्वेश्चन टच हुआ तो पहली प्रायोरिटी इनके साथ रहेगी। तो मैं समझता हूं कि आज की क्लास में हम इतना ही करें, बाकी वरना ज़्यादा हो जाएगा।